Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक वेस्ट पड़ी sweet box का डीआईवाई और जिसकी हेल्प से आप एक बहुत ही ब्यूटीफुल डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं। तो हमें चाहिए एक sweet box. ये देखिए, ये अंदर का जो पार्ट है आप चाहें तो इसे निकाल भी सकते हैं और बट मैं इसको एज इट इज़ ही रखने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम ग्लू की हेल्प से बॉक्स को चिपका देते हैं एक दूसरे के ऊपर रखते हुए। तो इस तरह से कुछ ये देखिए चिपक गया है। और अब मैं इसके ऊपर भी ग्लू लगाकर इसका जो दूसरा पार्ट है उसे भी चिपका देती हूँ। चिपकाने के बाद हमने ये कुछ क्लिप लगानी है और थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो क्लिप लगाने से क्या होगा, ये अच्छे से जो ग्लू हमने लगाया है उसके हेल्प से अच्छे से चिपक जाएगा। तो इस तरह से क्लिप लगा के और इस पर कुछ वेट रख के छोड़ देना है हमने। तो अब ये देखिए ड्राई हो चुका है। यहाँ पे मैंने लिया है जूट रोप, आप चाहे तो कोई और भी रोप ले सकते हैं। तो जूट रोप की हेल्प से हम इसे डेकोरेट करेंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए ये जूट और चाहिए ग्लू, बस इन दो चीज़ों से ये डेकोरेट हम करने वाले हैं इसको। तो हमने क्या करना है, इस तरह से इस पे जो नॉर्मल हमारा ग्लू है वो लगाते चलना है एक अच्छी क्वांटिटी में, और इसके ऊपर इस रोप को इस तरह से चिपकाते हुए चलेंगे। तो इस तरह चिपकाने से ये अच्छे से चिपक जाएगा और ऐसा नहीं है कि ग्लू की हेल्प से ये निकल जाएगा, निकलेगा नहीं, एक बार चिपकने के बाद ये अच्छे से चिपक जाता है। तो इस तरह से हम पूरा बॉक्स में उसको हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए और पूरे बॉक्स में इस तरह से इसको लपेट लेना है हमने। और ये देखिए ग्लू लगाते चलना है इसी तरह से चारों तरफ, और हमने जो है लपेटते चलना है जूट रोप को। तो इस तरह से ये डेकोरेट हो जाएगी। थोड़ा सा पेशेंस के साथ हमने इस काम को करना है। थोड़ी थोड़ी देर अगर हम उसको होल्ड करेंगे तो वो अच्छे से चिपक जाती है। तो इसी तरह से इस पर हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए चिपकाना है इसको।
तो पूरे बॉक्स पे हम इस तरह से इसको चिपका लेंगे। और फ्रेंड्स, आग, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियो आपके साथ शेयर करती रहूँगी और आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो जाए उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें करके और अपने घर को आप बहुत ही लो कॉस्ट पे डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ ही देर में मतलब ये बनके तैयार हो जाएगा। इसी तरह से मैंने पूरे बॉक्स को इस तरह से लगाते हुए पूरे बॉक्स पे मैंने इसको लगा लेना है। तो ये देखिए ये मेरा अच्छे से चिपक गया है और इसको मैंने ड्राई होने के लिए भी नहीं छोड़ा था, ये साथ के साथ ही अच्छे से चिपक जाता है। तो चिपकाने के बाद ये जो ऊपर का जो पोर्शन था, सॉरी नीचे का जो पोर्शन था उस पर भी मैंने इस तरह से जूट रोप चिपका दिया है। ये देखिए कितना सुंदर और कितना हैवी और अच्छे से मजबूत बनके ये बॉक्स हमारा तैयार हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे जूट रोप ले रही हूँ। तो जूट रोप को एक क्लिप की हेल्प से इस तरह से रखते हुए हमने यहाँ पे एक, जिस तरह से हम चोटी बनाते हैं उस तरह से जूट की हेल्प से एक चोटी हमने बना लेनी है। आप चाहें तो नॉर्मल जिस तरह से हमने पूरे बॉक्स पे जूट रोप को लगाया है उसी तरह से लगा सकते हैं, बट ये मैं मैं यहाँ पे उसको थोड़ा सा चेंज कर रही हूँ डिज़ाइन के लिए। तो इस तरह से पूरे जूट की चोटी हमने बना लेनी है। तो ये देखिए चोटी बनने के बाद मैंने इसका जो ऊपर का पोर्शन था उसके ऊपर इसे चिपका दिया है और ये दिखने में भी बहुत ही सुंदर दिख रहा है और एक डिज़ाइन इसके ऊपर बन गया है। तो इस तरह से ये चिपकाते हुए और मैंने वही नॉर्मल ग्लू की हेल्प से इसे चिपकाया है और ये बिल्कुल अच्छे से चिपक गया है। तो एक्स्ट्रा जो है उसे मैं कट कर दूंगी यहाँ पे और इसको अच्छे से ग्लू से चिपका दूंगी फिर मैं। तो ये देखिए इस तरह से एक जूट की हेल्प से हमने इस बॉक्स को कितना सुंदर बना दिया है। और सुंदर के साथ साथ ये देखने में तो अच्छा लगेगा ही, साथ में ये मजबूत भी बहुत बनके तैयार हुआ है। ये काफ़ी बॉक्स जो था ये बहुत ही मजबूत हो चुका है। अब हम करेंगे इसके अंदर के पार्ट को थोड़ा सा डेकोरेट। तो अंदर के पार्ट के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक आ, क्या बोलते हैं इसको, गिफ्ट रैपिंग पेपर है और इसके ऊपर अगर पानी गिरेगा तो ये जो है पानी को से गीला नहीं होगा, मतलब इस पर एक प्लास्टिक की लेयर है जिससे ये ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से ग्लू लगाते हुए इसकी, इसी के साइज़ का मैंने इसे कट कर लिया है और इस तरह से चिपका देना है। आप चाहें तो इस पर पेंट कर सकती हैं या फिर ये जूट रोप को ही अंदर भी आप इसी तरह से लगा सकते हैं। ये पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड है, आपको जो ठीक लगे आप वो कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये पेपर चिपका दिया है। आप चाहें तो इस पर और भी पेंट वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये हमारी एक बहुत ही मजबूत ट्रे बनके तैयार हो गई है। अब आप इसे मल्टीपर्पज़ से यूज़ कर सकते हैं, एज ए decoration यूज़ करते हैं, कर सकते हैं, अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे या फिर कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी मजबूत बनके तैयार हो चुकी हैं। तो यहाँ पे आप चाहें जो वाइट पोर्शन दिख रहा है यहाँ पे जूट भी लगा सकते हैं, या फिर ये जो सेम पेपर हमने यूज़ किया है इसी पेपर को भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। मैं यहाँ पे इसे वाइट ही रखने वाली हूँ, तो आप अपनी इच्छा से कुछ भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो अब ये मेरी बनके तैयार हो गई है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर भी करना। तो यहाँ देखिए मैंने इस, इसके ऊपर एक फ्लावर पड़ा हुआ था मेरे पास, मैंने वो चिपका दिया है, ग्लू की हेल्प से ही चिपकाया है मैंने। और मैंने, मैं इसे यूज़ करने वाली हूँ अभी किचन में। तो ये देखिए मैंने अपने ओवन के ऊपर इसको रखा है और इसमें अचार और कुछ Tissue holder में टिश्यू रखे हुए हैं। तो आप भी इस तरह से इसे यूज़ कर सकते हैं। Thank you for watching.